Hello everyone, welcome again to Ramanujan school of studies. Ramanujan school of studies में मैं दिवाकर भगत फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। अभी हमारा सीरीज मैथमेटिक्स चल रहा है Class 10th का, जिसमें हम ट्रिग्नोमेट्री कर रहे हैं। इससे पहले हम लोगों ने चार लेक्चर कर चुके हैं। आज हम Lecture 5 करने वाले हैं, जिसमें हम डिस्कस करेंगे Trigonometric Identities के बारे में। ओके, सो यहाँ पे हम identities की बात करते हैं कि identities मतलब जो Trigonometric Identities होता है वो क्या है। तो देखिए, सबसे पहले हम इसके मीनिंग को समझेंगे। अगर हमारे पास हमने कहा कि two x plus three y this is equal to five, okay, तो ये हमारा Equation हो गया। इसे हम कहेंगे कि ये हमारा एक Equation है। हिंदी में हम कहेंगे कि ये हमारा समीकरण है। समीकरण क्यों है, Equation क्यों कहते हैं? और अगर हम कहें यहाँ पे कि a plus b का whole square this is equal to a square plus b square plus two a b, तो हम इसे कहेंगे कि ये Equation नहीं है और इसे हम कहेंगे कि ये हमारा आइडेंटिटी है, आइडेंटिटी। तो सबसे पहले तो हमें मीनिंग समझना होगा कि Equation किसे कहेंगे और आइडेंटिटी किसे कहेंगे और दोनों में सिमिलैरिटी क्या होती है। तो अगर हम Equation की बात करते हैं तो एक हमारा पास लेफ्ट हैंड साइड होता है और राइट हैंड साइड होता है। जैसे यहाँ पे हम बात करें लेफ्ट हैंड साइड में टू एक्स प्लस थ्री है और राइट हैंड साइड में फाइव है, दोनों के बीच में इक्वल का साइन होता है। सेम चीज आइडेंटिटी में भी होता है। फिर क्या डिफरेंस है Equation में और आइडेंटिटी में? तो आप देखेंगे कि Equation में जो होगा हमारा एक यूनिक सॉल्यूशन निकलता है। Equation में हमारा क्या निकलता है? यूनिक सॉल्यूशन। मतलब ये किसी पर्टिकुलर वैल्यू के लिए ही सही होता है। जैसे अगर हम बात करें कि L H S is equal to R H S करना चाहें two x plus three is equal to five में, तो यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे इसे तो x is equal to three minus five divide by two बन जाता है। और यहाँ पे अगर हम x की value x is equal to five minus और यहाँ पे क्या जाएगा five plus five minus three divide by two, so x is equal to हमारा बन जाएगा वन। इसका मतलब क्या है कि अगर हम x is equal to one put करेंगे इस Equation में, so two into one plus three, so this is equal to five, मतलब एल एच एस बराबर आर एच एस हो गया। और ये एल एच एस बराबर आर एच एस जो होता है वो किस वैल्यू के लिए होता है, तो वो है हमारा x is equal to one. So ये हमारा यूनिक सॉल्यूशन हो गया या पर्टिकुलर सॉल्यूशन हो गया। तो किसी एक वेरी-, वेरिएबल के किसी एक वैल्यू के लिए ये दोनों एल एच एस और आर एच एस बराबर होगा, एक या दो या कुछ वैल्यू के लिए, ऐसा नहीं है कि हर वैल्यू के लिए। तो ऐसा अगर लीनियर Equation है तो एक वैल्यू के लिए होगा, क्वाड्रेटिक Equation है तो दो वैल्यू के लिए होगा। तो इस चीज को हम बाद में डिस्कस करेंगे कितने वैल्यू के लिए होगा ये।
तो Equation का मतलब है कि हमारा एल एच एस और आर एच एस बराबर होगा किसी पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ वेरिएबल जो एक्स है उसे हम कहेंगे किसी पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ वेरिएबल के के कारण एल एच एस बराबर आर एच एस होगा तो उसे हम कहेंगे Equation, राइट। अब आते हैं आइडेंटिटी में। अगर हम कहें कि a plus b is equal to a square plus b square plus two a b, क्या ये आइडेंटिटी है? तो हम कहेंगे हाँ ये आइडेंटिटी है। क्यों? क्योंकि हम कोई भी वैल्यू ले लें, ठीक है, a और b का मान लेते हैं a is equal to one ले लेते हैं और b is equal to one ले लेते हैं, तो एल एच एस कितना हो जाएगा, one plus one that is two, two का whole square that is four, तो ये एल एच एस हो गया फोर। सेम अगर हम a is equal to वहां यहाँ पे वन पुट करें, यहाँ भी वन पुट करें तो one plus one plus two into one into one so four, तो a is equal to one और b is equal to one पे L H S is equal to R H S हो गया, राइट। अगर हम a का मान दो और b का मान वन रखते हैं तो क्या हो जाएगा, अगर a का मान दो रखें और b का मान एक रखें तो दो एक तीन, तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन, एल एच एस में हो गया। और आर एच एस में क्या होगा, a का मान हमने क्या लिखा दो, तो दो का स्क्वायर दो, a का b का मान है वन, तो दो दूना चार प्लस ये क्या हुआ एक चार एक पांच plus two into two that is four into one that is यह ये भी हमारा नाइन हो गया। कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि दोनों में जब Equation की हम बात करेंगे तो किसी पर्टिकुलर वैल्यू के लिए ये L H S is equal to R H S बराबर होगा, लेकिन आइडेंटिटी की बात करेंगे तो हर एक वैल्यू के लिए एल एच एस और आर एच एस बराबर होगा। जब इस तरह का किसी भी तरह का एक्सप्रेशन जो इक्वालिटी के साइन के साथ आए और वहां पे हर एक वैल्यू के लिए एल एच एस और आर एच एस बराबर होगा, कुछ भी ले लेंगे। अगर ए इज इक्वल टू हम जीरो ले लेते हैं, समझिए ए इज इक्वल टू हमने जीरो ले लिया और बी इज इक्वल टू हमने ले लिया one, so zero plus one का स्क्वायर क्या होगा one square, so this is one L H S. R H S में भी हम यहाँ पे बी ए क्या हो जाएगा zero, B one plus two into zero तो इंटू वन, तो ये वाला पार्ट जीरो हो जाएगा, so one is equal to one, तो ए इज इक्वल टू जीरो और b is equal to one पे भी ये एल एच एस और आर एच एस बराबर हो रहा हो रहा है यहाँ पे। तो हम लोग कहेंगे कि अगर सभी वैल्यू के लिए एल एच एस और आर एच एस बराबर होगा तो वो आइडेंटिटी होगा, अगर किसी पर्टिकुलर वैल्यू के लिए एल एच एस और आर एच एस बराबर होता है तो वो Equation होगा। ये बेसिक डिफरेंस है, आप इस चीज को ध्यान में रखेंगे। तो इसी कॉन्सेप्ट को हम यूज करेंगे और आज हम करेंगे Trigonometric Identities के बारे में, जिसके बारे में अभी हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले ये स्लाइड देखिए, इसमें हमने तीन identities लिखे हैं, इसको हम फॉर्मूला भी कहते हैं।
तो आपको ये तीन identities और फॉर्मूला याद होने चाहिए, क्योंकि इन्हीं फॉर्मूले को यूज करके हम डिफरेंट identities के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो कि पेपर में पूछा जाता है। तो फॉर्मूला क्या क्या है हमारे पास, sine square theta plus cos square theta is equal to one, cosec square theta minus cot square theta is equal to one, sec square theta minus tan square theta is equal to one. इसके अलावा और भी बहुत सारे identities है, जैसे मैं बोलूं कि tan theta, so tan theta this is equal to sine theta over cos theta, ये भी एक हमारा, दिस इज कॉस थीटा, ये भी एक हमारा identities है। तो अभी हम लोग ये इस तीन identities के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले आते हैं sine square theta plus cos square theta is equal to one. ये सभी को पता होता है जनरली कि इसका मान वन होता है। अब हम इसका प्रूफ को देखेंगे और ये प्रूफ बहुत इजी है, आपको ध्यान से देखना है। तो इसके लिए क्या करेंगे हम कि एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं, क्योंकि जब भी हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की बात करते हैं तो राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं। So this is our A B C. अब राइट एंगल किस पे है, मान लेते हैं 90 डिग्री का एंगल बी पे है। तो 90 डिग्री का एंगल किस पे, बी पे है, तो इसके सामने वाला जो साइड होगा वो हाइपोटेनस हो जाएगा। So this is hypotenuse. Okay, अगर हम एंगल ये थीटा लेते हैं तो इस एंगल के सामने वाला जो साइड होगा ये हमारा परपेंडिकुलर कहलाता है। और जो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है, डेट इज मान लेते हैं कि ये अल्फा है, तो इसके सामने वाला साइड क्या हो जाएगा हमारा बीटा हो जाए, ये हमारा बीस हो, बेस हो जाएगा। सो 90 डिग्री के सामने वाला एंगल हमारा, सामने वाला साइड हमारा क्या होगा, हाइपोटेनस। जिस एंगल के बारे में हम बात करेंगे उसके सामने वाला जो साइड होगा वो परपेंडिकुलर होगा। और जो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, अभी हमने बात किया था पिछले क्लास में, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल जो बनेगा राइट एंगल ट्रायंगल में, इसके सामने वाला जो साइड होगा उसे हम बेस कहेंगे। तो ये हमने डिफाइन कर लिया और हमने पता कर लिया। अब हमें क्या करना है, sine square plus sine square theta plus cos square theta के बारे में लिखना है। तो हम लोग जानते हैं कि sine theta this is equal to perpendicular over hypotenuse, तो हमने परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेनस कर लिया। अब क्या करना है, हमें साइन स्क्वायर थीटा करना है, तो squaring both side, so we can write sine square theta this is equal to, square करेंगे तो इधर पी स्क्वायर हो जाएगा और एच स्क्वायर हो जाएगा, राइट। ये हो गया साइन स्क्वायर थीटा। और by definition cos theta this is equal to base over height hypotenuse, so base over hypotenuse h कर लेंगे। स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, cos square theta, so this is equal to b square over h square. हमारे पास ये दो चीज आ गए, suppose this is first equation, this is second equation. Now हम क्या करेंगे, दोनों को जोड़ेंगे क्योंकि हमें sine square theta plus cos square theta को फाइंड आउट करना है। तो ऐड करेंगे, so on adding we can write here Sine square theta plus cos square theta. So this is equal to P square divide by H square plus B square divide by H square. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे हमें भिन्न का जोड़ करना, जैसे हम लोग करते थे ना, जैसे मान लेते हैं यहाँ पे एग्जांपल मैं बताता हूँ कि वन ओवर टू करना है प्लस थ्री ओवर टू करना है, तो एलसीएम क्या हो जाता था, अगर ये सेम है तो एलसीएम हमारा सेम हो जाता था टू, सो ये टू हो जाएगा और ये वन प्लस थ्री हो जाएगा। इस तरह से हम करते हैं। तो यहाँ पे एलसीएम क्या है हमारा, एच स्क्वायर है और एच स्क्वायर है तो एलसीएम क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पे एच स्क्वायर हो जाएगा। ओके, और ऊपर में क्या आ जाएगा, पी स्क्वायर है, तो इस एच स्क्वायर को नीचे वाले एच स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो कोसेंट क्या आता है वन, उस वन को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे, so this is P square plus B square. अब हमें पता है, यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे लिख रहा हूँ पाइथागोरस थ्योरम की H square, so this is equal to P square plus B square. ये हमारा पाइथागोरस थ्योरम है जिसे हमने फर्स्ट लेक्चर में ही देखा था। So P square plus B square is equal to H square. अब यहाँ पे H square over H square हो जाएगा और ये हमारा कैंसिल आउट होके बन जाएगा one. So we can say that sine square theta plus cos square theta this is equal to one. यहाँ पे ध्यान देने की बात है कि जो हमने एंगल लिया है थीटा, वो कोई भी एंगल लिया है, चाहे वो एक डिग्री हो, चाहे वो दस डिग्री हो, चाहे वो नाइन्टी डिग्री हो, चाहे वो एक सौ अस्सी डिग्री हो, कोई भी एंगल हो, ये चीज फुलफिल होगा। मतलब थीटा के डिफरेंट वैल्यू, कोई भी वैल्यू ले लें, पैंतालीस डिग्री ले लें, तो L H S is equal to R H S हो जाता है हमेशा। तो ये थीटा पे डिपेंड नहीं करता है, किसी पर्टिकुलर एंगल पे डिपेंड नहीं करता है, इसलिए हम लोग इसे कहते हैं आइडेंटिटी, राइट। तो ये हो गया हमारा sine square theta plus cos square theta is equal to one. चलते हैं नेक्स्ट में है cosec square theta minus cot square theta is equal to one. तो सेम चीज हम यहाँ पे यूज करेंगे कि cosec theta, so this is equal to क्या होता है हमारा कॉसेक थीटा, साइन थीटा का रिवर्स होता है, that is hypotenuse divide by perpendicular, ये हो जाएगा कॉसेक थीटा। ठीक है, स्क्वायर चाहिए हमें तो हम यहाँ पे कॉसेक स्क्वायर थीटा लिखेंगे, so this is equal to H square divide by P square. Okay, so this is H square divide by P square, ये कॉसेक, कॉसेक स्क्वायर थीटा हो गया। अब हमारे पास है cot square theta, so cot square theta के लिए हमें क्या करना है, कॉट थीटा क्या होता है, टेन थीटा का रिवर्स, इसका मतलब है base over hypo, base over perpendicular. So we have cot square theta is equal to base over perpendicular का स्क्वायर, डायरेक्ट मैं यहाँ पे लिखता हूँ, so this is equal to B square over P square, right. So suppose this is first and this is second. अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट में से सेकेंड को घटाएंगे। घटाने से क्या हो जाएगा हमारा cosec square theta minus cot square theta बन जाएगा। So we can write here cosec square theta minus cot square theta. So this is equal to h square divide by p square minus b square divide by p square. अब यहाँ पे डिनोमिनेटर में पी स्क्वायर है, so we can write here p square हमारा एलसीएम हो जाएगा। इस एलसीएम को डिनोमिनेटर से डिवाइड करेंगे, कोसेंट हमारा वन आएगा। इस वन को इसके न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा एच स्क्वायर हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे पी स्क्वायर को पी स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो कोसेंट वन आएगा। वन को अगर हम न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा बी स्क्वायर। अब हम यहाँ पे जानते हैं पाइथागोरस थ्योरम से कि h square is equal to p square plus b square, जो कि हमने फर्स्ट लेक्चर में देखा था। तो आप उस जाकर उस लेक्चर को देख सकते हैं, सारा का सारा लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, ओके, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। अब हमें क्या चाहिए, h square minus b square. इसका मतलब है कि दोनों तरफ हम बी स्क्वायर अगर घटाते हैं, so h square minus b square, so this is equal to p square plus b square minus b square. ये हमारा एग्जाम है जो कि इस चीज को हम डिस्कस कर चुके हैं। सो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि h square minus b square, so this is equal to p square. तो अब यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या था, cos square cosec square theta minus cot square theta. So finally we can write here cosec square theta minus cot square theta, so this is equal to h square minus b square, so this is equal to p square, so p square divide by p square, ये अगेन कैंसिल आउट होके क्या बन जाएगा हमारा वन बन जाएगा। तो हम अब अपने दूसरे identities को लिख सकते हैं कि cosec square theta minus cot square theta, this is equal to one. तो बेसिकली जो डेफिनेशन हमने प्रीवियस क्लास में सीखा था और पाइथागोरस थ्योरम को जो सीखा था उसी को यूज करके हम लोग इस इस तरह के identities को आराम से प्रूव कर सकते हैं। नेक्स्ट identities है हमारे पास sec square theta minus tan square theta is equal to one. So we have sec theta, this is equal to, this is the reciprocal of cos theta, यहाँ पे लिख देते हैं वन ओवर कॉस थीटा, और कॉस थीटा हमारा क्या होता है, base over hypotenuse, so we can write here base over hypotenuse, so hypotenuse ऊपर चला जाएगा, so h over b. Same चीज हम प्रीवियस वाले में भी कर सकते थे, तो आप कर लेंगे वहां। So sec theta is equal to hypotenuse over b, so we can squaring both sides, so sec square theta this is equal to h square divided by b square. Okay, similarly we have tan theta, so we can write here tan theta, this is equal to 1 over cot theta and this is equal to cot theta क्या होता है हमारा, बेस ओवर परपेंडिकुलर। सो यहाँ से हमारा हो जाएगा परपेंडिकुलर ओवर बेस, ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है, डिवाइड होने के कारण। सो अब हम इस यहाँ पे स्क्वायर करेंगे, so we have tan square theta this is equal to, यहाँ पे छोटा टी लिखेंगे, ओके। अब बड़ा टी और छोटा टी क्यों लिखते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, जब हम अपर क्लास में जाएंगे तो उस चीज में सीखेंगे। So this is equal to P square over B square, right बच्चों। अब यहाँ पे देखिए कि sec square theta minus tan square theta है, तो इसे हम फर्स्ट मान लेंगे और इसे हम सेकेंड मान लेंगे। अब फर्स्ट में से सेकेंड को क्या करेंगे, सब्सट्रैक्ट करेंगे। So first minus second, so this is equal to, this can be written as sec square theta minus tan square theta, this is equal to h square over b square minus p square over b square. अब यहाँ पे सेम एलसीएम हमारा क्या आ जाएगा, बी स्क्वायर ओवर ऊपर में क्या आ जाएगा, h square minus p square. और पाइथागोरस थ्योरम से हम लिख सकते हैं h square minus p square this is equal to b square over b square. अब बी स्क्वायर बी स्क्वायर यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा और ये हो जाएगा one. So we can further write here sec square theta minus tan square theta this is equal to one. तो इस तरह से हम लोगों ने तीनों identities को सॉल्व कर लिया। अब इसी identities को यूज करके और कुछ डेफिनेशन वाले फॉर्मूला को यूज करके हम डिफरेंट डिफरेंट Trigonometric Identities के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। एज फॉर एग्जांपल यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आपके प्रैक्टिस के लिए दिया हुआ है, तो आप यहाँ पे इस क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लेंगे इसी यूज, इसी फॉर्मूला को यूज करके। तो इसके लिए हमने, हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक क्वेश्चन को सॉल्व करके देखते हैं क्या सही है या नहीं है, क्या होता है इसमें। तो हमें प्रूफ करना है sec A into one minus sine A into sec A plus tan A is equal to one. So we can write here L H S. So this is sec A. अगर थीटा रहेगा तो थीटा लिखेंगे, अगर कोई एंगल रहेगा तो एंगल लिखेंगे। यहाँ पे ए है तो हम लोग, हम लोगों ने ए लिखा। So this is one minus sine A, okay, into sec A plus tan A. अब यहाँ पे हमें इसे ऑपरेट करना है। अब देखिए जब भी इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो हम लोग identities को यूज करेंगे और अगर सेक थीटा है तो उसको कॉस थीटा में कन्वर्ट कर लेंगे। तो जब जैसे जैसे आप क्वेश्चन कीजिएगा आपको अपने आप पता चलता, पता चलने लग जाएगा करना क्या। So we can write here sec A, this is written as sec A is one over cos A into one minus sine A कर लिया हमने, ओके कर लिया। अब यहाँ पे सेक ए को क्या लिख सकते हैं, वन ओवर कॉस ए, ठीक है, क्योंकि सेक ए का रेसिप्रोकल क्या होता है, cos A. So sec A is equal to one over cos A plus tan A को क्या लिख सकते हैं, साइन ए Divide by cos A. Okay, ये स्टेप हमने लिख लिया। अब फर्दर क्या करेंगे, वन ओवर कॉस ए, देखिए ध्यान से, इंटू यहाँ पे हम वन माइनस साइन ए लिख लेते हैं क्योंकि यहाँ पे कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पे कॉस ए है और यहाँ पे कॉस है, चूंकि ब्रैकेट में है तो हम एलसीएम ले लेंगे, so this is cos A. अब ऊपर में जो एलसीएम है वो कॉस ए है, तो कॉस ए को हम डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, जो कोसेंट आया वन उससे उसको हम न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे, so this is one into one, this is equal to one plus same चीज यहाँ पे आ जाएगा साइन ए। अब यहाँ पे ऑपरेशन हमारा इस तरह का आ गया। अब देखिए दो मल्टीप्लीकेशन है, एक है वन प्लस साइन ए और दूसरा है, देखिए यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं वन ओवर कॉस ए, एक मल्टीप्लीकेशन वन हो, ये हो गया into one minus sine A, right, और अगेन यहाँ पे वन प्लस साइन ए अगर हम लोग कर लें और नीचे में हमारा कॉस ए है, ठीक है, कॉस ए हो गया। अब इसे हमें कैलकुलेट करना है, इसे सॉल्व करना है कितना आएगा। So we can write here one over cos A into cos A, that is cos square A. अब देखिए यहाँ पे ऊपर और नीचे वाला तो हो गया डिनोमिनेटर का, अब ऊपर वाले पार्ट में हम करेंगे वन माइनस साइन ए और one plus sine A. So अगर यहाँ पे small a is equal to one मान लें और small b is equal to sine A मान लें, तो हमारा क्या बन जाता है, a minus b into a plus b, that is a square minus b square. So we can write a क्या है वन, तो वन का square is one minus b square क्या है, बी क्या है sine A, so sine square A. अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अभी जो हमने प्रूफ किया था identities उसे यूज करेंगे, और कौन सा identities आ जाएगा यहाँ पे, हमने देखा था कि sine square A plus cos square A this is equal to one. तो यहाँ से हमें क्या चाहिए, one minus sine square A, so we can write here sine square A को हम राइट हैंड साइड में ले जाएंगे तो साइन निगेटिव हो जाएगा। So cos square A is equal to one minus sine square A, so one minus sine square A के जगह हम लोग लिख लेंगे cos square A divide by cos square A, और ये न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा और ये बच जाएगा हमारा क्या वन। तो इस तरह से हम एल एच एस से चले थे यहाँ पे और इस तरह से ऑपरेशन करके हम लोग R H S right, right hand side में आ गए, तो ये हमारा प्रूफ हो गया। तो इस तरह से क्वेश्चन को देखना है, क्वेश्चन में कौन सा identities यूज होगा वो करना है, और उसके बाद आपको फर्दर मूव करना है। ऐसा नहीं है कि पेन रोक के आपको बैठ जाना है अगर क्वेश्चन ना हो तो, नहीं, कुछ ना कुछ ऑपरेशन आता चला जाएगा। जैसे और कोई क्वेश्चन देखना चाहते हैं, ये क्वेश्चन आप होमवर्क में कर लीजिएगा, नहीं तो मैं कल जो भी क्वेश्चन बचेंगे उसको करके देखेंगे, कल करेंगे इस चीज़ को, ठीक है। तो ये एक और क्वेश्चन है, ये एक और क्वेश्चन है, इसमें, इसमें आप क्या करेंगे, कॉसेक थीटा है तो वन ओवर साइन थीटा कर लेंगे, कॉट थीटा है तो one over, sine theta over cos, cot, cos theta कर लेंगे, हो जाएगा क्वेश्चन। सेम ये चीज़ है। तो ये सब कुछ क्वेश्चन है जो कि आपको करके आना है, राइट। तो इस क्वेश्चन को करके आप आइए कल, इसमें अगर कुछ प्रॉब्लम होता है, कहीं पे अगर कोई दिक्कत होता है तो उसे आप हमें कमेंट बॉक्स में डालें। नेक्स्ट क्लास में ये जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे और एक एक क्वेश्चन पे जो जो स्टेप्स आएगा उस चीज़ को देखेंगे, कौन सा identities आ रहा है जिसके कारण इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं या कौन कौन से identities को यूज करते हैं। तो नेक्स्ट क्लास में इस तरह के क्वेश्चन, कुछ और क्वेश्चन करेंगे। इसके बाद हमारा दो लेक्चर और आएगा, दो या तीन लेक्चर आएगा जो कि हाइट एंड डिस्टेंस पे बेस्ड होगा, उसमें भी डेफिनेशन पे बेस्ड क्वेश्चन हम लोग करेंगे। इतना करने से ट्रिग्नोमेट्री हमारा टेंथ लेवल का हो जाएगा और ये बहुत बेसिक है। सो आप क्या करेंगे, जो भी लेक्चर हो रहा है, जो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, अगर कहीं भी प्रॉब्लम होता है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे हर चैप्टर के बारे में, हर कंसेप्ट के बारे में अलग-अलग लिंक पे बताया गया, तो उसको आप देख लीजिए, आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Have a good day, thanks for watching. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। हैव ए गुड डे, जय हिंद।